प्रखर अधिवक्ता श्री धर्मेंद्र कुमार मिश्रा जी वा उनके सायोगी के रूप में साधक अधिवक्ता श्री नीरज देशवाल जी कोर्ट में पेश हुए बहस शुरू होने से पहले वकील धर्मेंद्र मिश्रा जी के द्वारा जच साहब निशान शर्मा जी से नारायन साय जी को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये आदालत की कारवाई को देखने वा सुनने के लिए निवेदन किये जाने पर जच साहब ने वीडियो कॉन्फरे सिंग द्वारा सुनवाई में जुड़े रहे बहस के दौरान धर्मिंद्र मिश्रा जी ने जज साब से कहा जो DVD महिंदर चावला की तरफ से पुलिस द्वारा केस की फाइल के साथ सनलगन है उसे अदालत में चला कर दिखाया जाए ताकि यह पता चल सके कि महिंदर चावला पर गोली चलाने के दौरान फुटेज में आखिर कौन-कौन है जिसके बाद कोर्ट के सिस्टम पर DVD नहीं चलने के कारण लैपटॉप में चलाने का प्रयास किया गया पर लैपटॉप में भी यह DVD नहीं चल सकी बहस में वकिल मिश्रा जी ने नियाले से कहा कि DVD जैसे जरू व्यक्ति का नाम लिया है घटना के वक्त वीडियो फूटिज में वह व्यक्ति है या कोई और साथ ही पुलिस की चार्ट शीट में ऐसे कई तत्यों के बारे में श्पष्ट हो सकेगा महिंद्र चावला सुनवाई के दोरान अनुपस्थित रहा लेकिन उसकी तरफ से उनके काउंसल सुनवाई में उपस्थित रहे समय के अभाव के कारण डीवीडी चलाने की प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए जज़ साहब के दोरा अगली सुनवाई की तारीक आठ मई 2023 यानि कल की दी गई है धन्यवाद हरियों संत्श्री आशाराम जी बापू से संबंधित सबसे सटीक और सही समाचार पुझ श्री के दर्शन, विशेश आग्याय, दिव्य सत्संग, पुझ श्री का स्वास्ते समाचार, नियाईक प्रक्रिया की जानकारी, एवं पुझ श्री के विरुद्ध हो रहे शडेंत्र की हर सच्चाई, अर्थात पुझे गुर्देव से सम्मंधित हर जानकारी को सबसे पहले प्राप्त करने के लिए बापु की फॉझ को अभी सब्सक्राइब करें, एवं डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से हमारा टेलीग्राम और वाटसैप ग्रूप अभी जोइन करें, धन्यवाद हरियों